चार ट्रैक्टर जब्त कर एक लाख सत्रह हजार रुपए जुर्माना। जब बालू घाटों की नीलामी नहीं हुई तो बालू तस्कर अपनी जान बचाने के लिए संघर्ष कर रहे थे और जैसी ही रानी के अंधेरे में रेत चपटी होने की भनक लगी तो राजस्व विभाग ने बालू तस्कर पर नकेल कसना शुरू कर दी।
शस्त्रागार राजस्व विभाग द्वारा रात्रि गश्त में मिला रेत तस्कर ट्रैक्टर। इनमें से दो ट्रैक्टर दिसंबर में और दो ट्रैक्टर पिछले सप्ताह जब्त किए गए थे। प्रत्येक ट्रैक्टर मालिक से एक लाख सत्रह हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया है। आरमोरी शहर में दो प्राकृतिक नदियां हैं, गढ़वी और वैनगंगा। वैनगंगा नदी बेसिन से सटे भीतरी गांव से ट्रैक्टर द्वारा रेत की तस्करी की जाती है। मुख्य कारण यह है कि अरसोड़ा गांव से रेत की तस्करी की जा रही है। यह घाट गोम घाट के नाम से प्रसिद्ध है। गोमघाट के तस्करों ने साढ़े तीन बजे दस्तक दी है और तस्करों के इस घाट से निकलने के छह रास्ते हैं। राजस्व विभाग की मोबाइल टीम बाहर गई और विभिन्न स्थानों पर बालू तस्करों द्वारा रखे पंखे फोन पर सूचना दी गई। राजस्व विभाग का वाहन जा चुका है। इन पंखों पर पूरे विभाग के अधिकारियों के दो पहिया और चौपहिया वाहनों के नंबर हैं। यह धंधा बहुत ही संजीदगी से किया जा रहा है, मानो कोई नेटवर्किंग का धंधा हो। राजस्व विभाग ने लोगों के आह्वान को संज्ञान में लेते हुए बालू तस्करों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए रात में चल रहे बालू तस्करों के चार ट्रैक्टर जब्त कर एक लाख सत्रह हजार जुर्माना वसूल किया। राजस्व विभाग ने एक लाख रुपए जुर्माना लगाया है। एक ट्रैक्टर मालिक को नोटिस दिया है और ऑर्डर पेंडिंग है। राजस्व विभाग द्वारा जब्त किए गए ट्रैक्टर मालिकों के नामों का खुलासा जब्ती के आदेश में किया गया है। ट्रैक्टर के कोई मूल दस्तावेज नहीं मांगे हैं। उप तहसीलदार योगेंद्र चापड़े राठौर, मंडल अधिकारी कुनमारे तलाठी प्रवीण गजभिये समेत अन्य कर्मचारी मोबाइल तस्करी में शामिल थे। आरमोरी से BCN news के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।